नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KaivalyaAcademy पर। देखिए, हमारा ये Ghatna_Chakra के आधुनिक भारत इतिहास का सीरीज चल रहा था, जहां पर आज हमारी बात होगी अन्य जन आंदोलनों के बारे में, जिसमें हम लोग बात करेंगे नील विद्रोह, संथाल विद्रोह, सन्यासी, पाबना और साथ ही साथ एका, कूका, कुकी, इन सब विद्रोहों के बारे में आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो चलिए, चूँकि डिस्कशन जो है वह प्रश्नोत्तर के माध्यम से होता है, चलते हैं सीधा प्रश्नों की तरफ और बात करते हैं हमारे सबसे पहले प्रश्न के बारे में। यहाँ पूछा जा रहा है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के ठीक बाद बंगाल में निम्नलिखित में से कौन सा विप्लव हुआ? ए सन्यासी विद्रोह, बी संथाल विद्रोह, सी नील विद्रोह या फिर डी पाबना उपद्रव। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के ठीक बाद बंगाल में अठारह सौ उनसठ साठ में यह नील विद्रोह हुआ था, दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास के नेतृत्व में। फिलहाल इसके बारे में एक्सप्लेनेशन से बात करेंगे, यहाँ थोड़ा थोड़ा इनका समय काल देख लीजिए, सन्यासी विद्रोह, संथाल विद्रोह और पाबना उपद्रव का। तो देखिए भैया, सन्यासी विद्रोह जो हुआ था यह हुआ था सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ के मध्य, और इस क्रांति का नेतृत्व किया गया था मंजू शाह और देवी चौधरानी के द्वारा। और इसका जो प्रभाव क्षेत्र था वह भी जान लीजिए, क्योंकि प्रश्नोत्तर में नहीं आएगा आगे। यह ढाका, रंगपुर और साथ ही साथ मैमनपुर, मैमनपुर, ढाका, रंगपुर, मैमनपुर में अपना प्रभाव क्षेत्र स्थापित करते हुए सन्यासी विद्रोह किया गया था सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ के मध्य, जिसका तात्कालिक कारण था हिंदू व मुस्लिम तीर्थ स्थानों पर यात्रा, हिंदू एवं मुस्लिम तीर्थ स्थानों पर यात्रा पर लगाया गया प्रतिबंध। ठीक है, और इस सन्यासी विद्रोह को दबाने का श्रेय वारेन हेस्टिंग को जाता है और इसके बारे में बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंद मठ में लिखा भी है। ठीक है, आनंद मठ का कथानक ही सन्यासी विद्रोह से लिया गया था। वहीं अगर बात करें संथाल विद्रोह के बारे में, इसके बारे में तो भी प्रश्नोत्तर भी आएगा, तो यहाँ उतनी डिटेल से बात नहीं होगी। ठीक है, तो संथाल विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के ठीक पहले, यानी कि अठारह सौ पचपन से छप्पन के मध्य। तो वहीं पाबना विद्रोह हुआ था, बताइए कब? अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर के मध्य। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं नील विद्रोह के बारे में। नील विद्रोह की शुरुआत जैसा कि आप लोगों को बताया गया कब से कब हुआ था, तो यह अठारह सौ उनसठ से साठ के मध्य हुआ था। इसकी शुरुआत बंगाल के नादिया जिले के गोविंदपुर गांव से हुई थी, जहां पर दो भूतपूर्व नील उत्पादक कर्मचारी दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास के नेतृत्व में किसानों ने इस विद्रोह की शुरुआत कर दी थी और उन्होंने नील की खेती को बंद कर दिया था। ठीक है, यह शोषण के विरुद्ध किसानों की सीधी लड़ाई थी बंगाल में।
हुआ क्या था कि देखिए, बंगाल के वे काश्तकार या किसान जो अपने खेतों में नील की खेती नहीं करना चाहते थे बल्कि चावल की खेती करना चाहते थे, उनको यूरोपीय नील बगान मालिकों के द्वारा मजबूर किया जाता था नील की खेती करने के लिए। और यदि किसान ऐसा करने से इनकार करते थे तो उनको नील बगान के मालिकों के दमन चक्र का सामना करना पड़ता था, <clears throat> जो कि विभिन्न प्रकार से होते थे, जैसे उन पर लगान को बढ़ा दिया जाना या फिर उन पर किसी प्रकार का अन्य अत्याचार करना। इस प्रकार के दमन का सामना करना पड़ता था किस बंगाल के किसानों को। तो अंततोगत्वा सितंबर अठारह सौ उनसठ में उत्पीड़ित किसानों ने अपने खेतों में नील न उगाने का निर्णय ले लिया और बंगाल के बगान मालिकों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। अठारह सौ सात तक के 1860 तक यह नील आंदोलन जो है वह बंगाल के नादिया, पाबना, खुलना, ढाका, मालदा, दिनाजपुर आदि क्षेत्रों में फैल गया था। और इस आंदोलन को बंगाल के बुद्धिजीवी वर्ग ने भी अपना समर्थन प्रदान किया अखबारों में लेख और जनसभाओं के माध्यम से, जिसमें प्रमुख रूप से शामिल थे हिंदू पेट्रियाट के संपादक हरीश चंद्र मुखर्जी। वहीं देखिए, नील बगान मालिकों के अत्याचारों का खुला चित्रण दीनबंधु मित्र के द्वारा अपने नाटक नील दर्पण में भी किया गया है। ठीक है, आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। यहाँ पूछा जा रहा है कि नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन थे? तो अभी अभी हमने देखा नील दर्पण के जो लेखक थे वह थे दीनबंधु मित्र। अगला प्रश्न देखते हैं। <clears throat> यहाँ पूछा जा रहा है कि प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण, जिसमें इंडिगो या नील की खेती करने वाले किसानों के दमन चक्र का चित्रण किया गया है, की रचना है। तो यह रचना किसकी है? डायरेक्ट कर लेते हैं ना, ऑप्शन नंबर डी यानी कि दीनबंधु मित्र की यह रचना है। नेक्स्ट, नील दर्पण नाटक का लेखक कौन था? तो नील दर्पण नाटक का लेखक था दीनबंधु मित्र। नेक्स्ट, यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस कारण से भारत में 20वीं शताब्दी के आरंभ में नील की खेती का ह्रास हुआ? ए, नील के उत्पादकों के अत्याचारी आचरण के प्रति काश्तकारों का विरोध। बी, नई खोजों के कारण विश्व बाजार में इसका अलाभकर होना। सी, नील की खेती का राष्ट्रीय नेताओं द्वारा विरोध किया जाना। या डी, उत्पादकों के ऊपर सरकार का नियंत्रण। चलिए, इसका जो सही आंसर है ना वह है ऑप्शन नंबर बी, नई खोजों के कारण विश्व बाजार में नील की खेती का अलाभकर होना। हुआ क्या था कि जर्मन में एक डाई का, एक आर्टिफिशियल डाई या कृत्रिम डाई का निर्माण हो गया था जो कि नील के विकल्प के रूप में इस्तेमाल की जाने लगी थी। इस कारण जो भारतीय नील था वह विश्व व्यापार से बाहर हो चुका था, लेकिन फिर भी बगान मालिक जो है वह दबाव डालते थे और ज़बरदस्ती नील की खेती करवाते थे। इस कारण से किसानों द्वारा उसका विरोध किया जाने लगा। यह जान लीजिए कि नील का जो पेड़ है वह उष्णकटिबंधीय फसल है।
ठीक है, देखिए 1788 ईस्वी में ब्रिटेन द्वारा आयात किए गए भारतीय नीलों का हिस्सा था 30%, जो कि 1810 में बढ़कर के 95% के लगभग हो गया था। लेकिन अंततोगत्वा 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में यूरोपीय देशों में कृत्रिम रंगों, रंगों का निर्माण होने से भारतीय नील उद्योग को तीव्र धक्का पहुंचा और प्रमुखतया यह चोट पहुंचाई जर्मन के द्वारा अपनी बनाई हुई डाई के द्वारा, जो कि नील के विकल्प के रूप में प्रयोग की जाने लगी थी, जो कि परंपरागत नील से जो है वह अधिक चटक होती थी और साथ ही साथ जो है वह अत्यधिक समय तक चलती भी थी। तो चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न के बारे में। यहाँ पूछा जा रहा है कि वंदे मातरम गीत किसने लिखा है? A Rabindranath Tagore, B Ramdhari Singh Dinkar, C Sarojini Naidu या फिर डी बंकिम चंद्र चटर्जी। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है option number D, Vande Mataram गीत जो है बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया है। देखिए वंदे मातरम गीत जो है बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपनी प्रसिद्ध कृति आनंद मठ में लिखा है। ठीक है, वंदे मातरम गीत बंकिम चंद्र की प्रसिद्ध कृति आनंद मठ से लिया गया है और इस उपन्यास का जो कथानक है वह है सन्यासी विद्रोह, जिसका समय काल था सत्रह सौ तिरसठ से 1800 के बीच का और जिसका प्रभाव क्षेत्र था ढाका, रंगपुर और मैमनपुर। और इस आंदोलन को विभिन्न समयों में नेतृत्व प्रदान किया था मंजू शाह और देवी चौधरानी ने। ठीक है, देखिए अठारह सौ छियानवे में कांग्रेस के बारहवें कलकत्ता बारहवां अधिवेशन छोड़िए, देखिए अठारह सौ छियानवे में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में वंदे मातरम गीत को पहली बार गाया गया था और यह था कांग्रेस का बारहवां अधिवेशन और इसकी अध्यक्षता की थी रहीमतुल्ला। आगे आप लोग बता दीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। दरअसल जब कांग्रेस के बारे में बात करेंगे तब ये सारी चीज़ें वहाँ पर हम लोग देखेंगे। यहाँ पूछा जा रहा है कि आनंदमठ उपन्यास की कथावस्तु आधारित है, तो आनंदमठ उपन्यास की कथावस्तु जो है वह सन्यासी विद्रोह पर आधारित है। इस उपन्यास को लिखा गया था बंकिम चंद्र चटर्जी जी के द्वारा और इसी उपन्यास से वंदे मातरम गीत को लिया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित विद्रोहों में से किसको बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंदमठ में उल्लेख करके प्रसिद्ध किया? तो यह विद्रोह था सन्यासी विद्रोह। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने अपनी कृतियों द्वारा सन्यासी विद्रोह को ख्याति प्रदान की? तो यह प्रदान की बंकिम चंद्र चटर्जी ने। नेक्स्ट, बंकिम चंद्र चटर्जी के प्रसिद्ध उपन्यास आनंदमठ का कथानक आधारित है, तो आनंदमठ का कथानक जो है वह आधारित है सन्यासी विद्रोह पर। नेक्स्ट, सुमेलित करवाने वाला प्रश्न है और पूछा जा रहा है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। ए पाबना विद्रोह 1873, बी दक्कन किसान विद्रोह 1875, सी सन्यासी विद्रोह अठारह सौ चौरानवे, डी कोल विद्रोह 1870। चलिए इसका जो सही आंसर है वह इन दोनों में आपको कंफ्यूज कर देगा। ठीक है, तो फिलहाल देखिए यहाँ पर पाबना विद्रोह जो हुआ था वह हुआ था अठारह सौ छिहत्तर, अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर के मध्य। दक्कन किसान विद्रोह 1875 ईस्वी के मध्य हुआ था। तो वहीं सन्यासी विद्रोह जो है यह सत्रह सौ तिरसठ से 1800 के मध्य हुआ था। तो कोल विद्रोह हुआ था 1831 और 32 में, न कि 1870 में। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न के बारे में बात करते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि मुंगेर के बहरिया ताल विरोध का उद्देश्य क्या था। ए बकास्त भूमि की वापसी की मांग, बी मुस्लिम किसानों का शोषण बंद हो, सी जमींदारी प्रथा की समाप्ति, या डी वर्ग युद्ध की शुरुआत। बहरिया ताल का विद्रोह कहाँ हुआ, विरोध कहाँ हुआ था? तो बिहार के मुंगेर में। ठीक है, इसका जो प्रमुख कारण था वह था बकास्त भूमि की वापसी की मांग। ठीक है, नेक्स्ट, 19वीं शताब्दी के दौरान होने वाले वहाबी आंदोलन का प्रमुख केंद्र था। A Lahore, B Patna, C Amritsar या डी पुणे। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, 19वीं शताब्दी के दौरान होने वाले वहाबी आंदोलन का जो मुख्य केंद्र था वह था पटना। देखिए यहाँ पर एक्सप्लेनेशन में देखिए, 19वीं शताब्दी के चौथे दशक से सातवें दशक तक यह वहाबी आंदोलन चलता रहा। रायबरेली के सैयद अहमद बरेलवी भारत में इस आंदोलन के प्रवर्तक थे और सैयद अहमद बरेलवी जो है वह अरब के अब्दुल वहाब से प्रभावित हुए थे, परंतु उन पर अधिक प्रभाव दिल्ली के एक संत शाह वजी उल्लाह का था। देखिए सैयद अहमद बरेलवी की महत्वाकांक्षा पंजाब में सिखों और बंगाल में अंग्रेजों को अपदस्थ करके भारत में मुस्लिम सत्ता को पुनर्जीवित और पुनर्स्थापित करना था। ठीक है, सैयद अहमद बरेलवी का नाम ध्यान रखिएगा आप लोग। ठीक है, और इनके वहाबी आंदोलन का जो उद्देश्य था वह था पंजाब में सिखों और बंगाल में अंग्रेजों को अपदस्थ करके भारत में मुस्लिम सत्ता को पुनर्जीवित और पुनर्स्थापित करना। सैयद अहमद बरेलवी देखे यह अरब के अब्दुल वहाब से प्रभावित हुए थे और उससे भी ज़्यादा यह प्रभावित हुए थे दिल्ली के एक संत शाह वली उल्लाह से। ठीक है, देखिए सैयद अहमद बरेलवी के प्रयत्नों से ही यह आंदोलन शीघ्र रूप में ही या शीघ्र अतिशीघ्र जो है वह विभिन्न क्षेत्रों में फैल गया, जिनमें शामिल थे काबुल, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत, बंगाल, बिहार, मध्य प्रांत और अन्य क्षेत्र। कुछ ही समय में सैयद अहमद बरेलवी के नेतृत्व में पेशावर पर कब्जा कर लिया गया 1830 में, और सैयद अहमद बरेलवी ने यहाँ पर अपने नाम के सिक्के भी ढलवाए। लेकिन अगले ही वर्ष यानी कि 1831 में बालाकोट की लड़ाई में सैयद अहमद बरेलवी मारे गए और इनकी मृत्यु के बाद इस आंदोलन का जो प्रमुख केंद्र बना वह बना पटना, जहाँ पर इस आंदोलन को अपना नेतृत्व प्रदान किया मौलवी कासिम, विलायत अली, इनायत अली और अहमदुल्ला आदि ने। पटना के अतिरिक्त यह आंदोलन हैदराबाद, मद्रास, बंगाल, यूपी तथा बम्बई में भी सक्रिय रहा था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में वहाबियों ने अंग्रेज विरोधी भावनाओं के प्रसार में भी अपना बहुत योगदान दिया था। इन सभी का नाम, ये सारी चीज़ें आपको याद रहनी चाहिए, ठीक है। मैं एक बार फिर से बोल देता हूँ, वहाबी आंदोलन से जुड़े हुए व्यक्तियों में शामिल थे मौलवी कासिम, विलायत अली, इनायत अली, अहमदुल्ला और सैयद अहमद खान। नेक्स्ट, कूका आंदोलन को किसने संगठित किया? A Guru Ramdas, B Guru Nanak, C Guru Ram Singh या फिर डी गुरु गोविंद सिंह। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, कूका आंदोलन को संगठित किया गया था गुरु राम सिंह के द्वारा। देखिए हुआ क्या था, आप कूका आंदोलन को समझिए। देखिए कूका आंदोलन भी यह बहुत कुछ वहाबी आंदोलन से ही मिलता जुलता था, क्योंकि दोनों ही आंदोलन धार्मिक रूप से आरंभ हुए थे, किंतु बाद में ये राजनीतिक आंदोलन में परिवर्तित हो गए और जिसका सामान्य उद्देश्य अंग्रेजों को देश से बाहर निकालना था। ठीक है, यह तो हो गई कूका आंदोलन और वहाबी आंदोलन के बारे में बात की। दोनों आंदोलन भैया वो जो थे धार्मिक आंदोलन के रूप में ही शुरू, क्या कहते हैं, शुरू हुए थे, लेकिन अंततोगत्वा इनका उद्देश्य जो है वह यह हो गया कि भारत से अंग्रेजों को बाहर निकाल दिया जाए। ठीक है, तो कूका आंदोलन की शुरुआत जो है यह हुई थी पश्चिमी पंजाब में 1840 में और भगत जवाहर मल के द्वारा, जिनको कि सियान साहब के नाम से भी पुकारा जाता था। इनके द्वारा या इनका उद्देश्य जो था वह था सिख धर्म में प्रचलित बुराइयों और अंधविश्वासों को दूर कर इस धर्म को शुद्ध करना। किंतु बाद में राम सिंह के नेतृत्व में यह कूका आंदोलन जो है वह धार्मिक आंदोलन से राजनीतिक आंदोलन में परिवर्तित हो गया। 1872 में इस 1872 ईस्वी में आगे चल करके राम सिंह को रंगून निर्वासित कर दिया गया, जहां पर 1885 ईस्वी में राम सिंह की मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट, यहाँ पूछा जा रहा है कि कूका आंदोलन की नींव पड़ी थी ए बंगाल में, बी बिहार में, सी पंजाब में या फिर डी महाराष्ट्र में। तो कूका आंदोलन की नींव पश्चिमी पंजाब में पड़ी थी 1840 में। इस आंदोलन की नींव रखी थी भगत जवाहर मल ने और जिनका उद्देश्य था सिख धर्म में प्रचलित बुराइयों और अंधविश्वासों को दूर कर सिख धर्म को शुद्ध करना। लेकिन आगे चल कर के राम सिंह के नेतृत्व में यह राजनीतिक आंदोलन में परिवर्तित हो गया था। नेक्स्ट, यहाँ पूछा जा रहा है कि पागलपंथी विद्रोह वस्तुतः एक विद्रोह था, ए भीलों का, बी गारों का, सी गोंडों का या फिर डी कोलियों का। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, पागलपंथी जो विद्रोह था यह प्रमुखतया विद्रोह था गारों का। ठीक है, देखिए पागलपंथी जो था वह एक अर्धधार्मिक या पागलपंथ जो था वह एक अर्धधार्मिक संप्रदाय था और गारो जनजाति से संबंधित यह विद्रोह था जिसका प्रभाव क्षेत्र था उत्तरी बंगाल। हुआ क्या था कि उत्तरी बंगाल के करम शाह ने ही यह पागलपंथ विद्रोह चलाया था। आगे चल करके करम शाह के पुत्र तथा उत्तराधिकारी टीपू ने धार्मिक तथा राजनैतिक उद्देश्यों से इस आंदोलन को प्रेरित किया था। टीपू के द्वारा जमी टीपू ने जो है जमींदारों के द्वारा मुजारों पर किए गए अत्याचारों के विरुद्ध आंदोलन किया। 1825 में टीपू ने शेरपुर पर अधिकार कर लिया और राजा बन बैठा और वह इतना शक्तिशाली हो गया कि स्वतंत्र सत्ता का प्रयोग करने लगा। टीपू के द्वारा प्रशासन चलाने के लिए एक न्यायाधीश, एक मजिस्ट्रेट और एक कलेक्टर की भी नियुक्ति की गई थी। ध्यान दीजिएगा, कभी-कभी प्रश्नों पर इस प्रकार से पूछ लिया जाता है कि विभिन्न जन आंदोलनों के दौरान, किस जन आंदोलनों के दौरान उसके एक नेता ने <clears throat> सत्ता पलट की थी, तो उनमें शामिल है वहाबी आंदोलन जिसमें पेशावर का तख्ता पलट किया गया था 1830 में सैयद अहमद बरेलवी के द्वारा, और दूसरा शामिल है पागलपंथ विद्रोह जिसका जिसमें सत्ता पलट तथा क्या कहते हैं सत्ता को पलटा गया था टीपू के द्वारा 1825 में, और कहाँ का, तो शेरपुर का। ठीक है, जिसमें टीपू ने एक न्यायाधीश, एक मजिस्ट्रेट और एक कलेक्टर को भी नियुक्त किया था। ठीक है, हालांकि इस आंदोलन की शुरुआत की गई थी करम शाह के द्वारा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि पागलपंथ की स्थापना किसने की थी, तो पागलपंथ की स्थापना करम शाह ने की थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन फराजी विद्रोह का नेता था? A Aga Muhammad Raza, B Dadu Mian, C Shamsher Ghazi या फिर डी वजीर अली।
चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, फराजी विद्रोह के जो नेता थे वह थे दादू मियाँ। आइए इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, फराजी लोग जो थे वह बंगाल के फरीदपुर के हाजी शरीयतुल्ला द्वारा चलाए गए संप्रदाय के अनुयायी थे। ठीक है, देखिए फराजी लोग बंगाल के फरीदपुर के हाजी शरीयतुल्ला द्वारा चलाए गए संप्रदाय के अनुयायी थे। ये लोग अनेक धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक आमूल परिवर्तनों का प्रतिपादन करते रहते थे। शरीयतुल्ला के पुत्र दादू मियाँ ने बंगाल से अंग्रेजों को निकालने की योजना बनाई और यह विद्रोह 1838 से 1860 के दौरान चलता रहा। अंत में इस संप्रदाय का, इस संप्रदाय के अनुयायी जो है वह वहाबी दल में सम्मिलित हो गए थे। ठीक है, तो यह तो हो गई स्टेटमेंट। अब ऐसे समझिए कि जो फराजी लोग थे वह फराजी किन्हें बोला जाता था, तो जो बंगाल के फरीदपुर के हाजी शरीयतुल्ला के अनुयायी थे उनको फराजी कहा गया। इन लोगों के द्वारा विभिन्न प्रकार के धार्मिक सुधार, धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक आमूल राजनीतिक परिवर्तनों के बारे में विभिन्न प्रकार के प्रतिपादन बीच-बीच में जारी किए जाते थे। ठीक है, आगे चल करके शरीयतुल्ला के पुत्र जो कि दादू मियाँ थे, इनके द्वारा बंगाल से अंग्रेज़ों को निकालने की योजना बनाई गई और इन्होंने विद्रोह कर दिया। यह फराजी विद्रोह 1838 से 1860 के बीच अनवरत चलता रहा। अंततोगत्वा इस विद्रोह का अंत कुछ इस प्रकार से हुआ कि यह जो फराजी संप्रदाय था वह पूर्णतया जो है वहाबी दल में सम्मिलित हो गया था। नेक्स्ट, फराजी कौन थे? तो फराजी जो है वह हाजी शरीयतुल्ला के अनुयायी थे। ध्यान दीजिएगा, दादू मियाँ के अनुयायी नहीं थे। नेक्स्ट, वेलू थम्पी ने अंग्रेजों के विरुद्ध वेलू थम्पी ने अंग्रेजों के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व किया था। ए केरल में, बी महाराष्ट्र में, सी मैसूर में या फिर डी तेलंगाना में। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, वेलू थम्पी ने अंग्रेजों के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व किया था केरल में। ठीक है, दरअसल हुआ क्या था कि 1805 में वेलेजली ने ट्रावणकोर के महाराजा से सहायक संधि कर ली थी या उनको मजबूर कर दिया था सहायक संधि की शर्तों को स्वीकार करने के लिए। हालांकि जो राजा थे वह संधि की शर्तों से अप्रसन्न थे और इस कारण उसने जो है या जो ट्रावणकोर के महाराजा थे उन्होंने सहायक संबंधी कर देने में बार बार आनाकानी की और धन जो है वह बकाया होता चला गया। और उनके द्वारा जो और वहाँ पर जो अंग्रेज रेजिडेंट नियुक्त किया गया था वह भी या उसका भी व्यवहार जो है वह राजा के प्रति सम्मानजनक नहीं था। अंततोगत्वा परिणाम अंततोगत्वा जो है रुष्ट होकर के राजा के दीवान वेलू थम्पी ने विद्रोह कर दिया और इसका साथ दिया वहाँ की नायर बटालियन ने। ठीक है, नायर बटालियन मतलब राजा के जो सैनिक थे उन्होंने इसका साथ दिया वेलू थम्पी का। अंग्रेजों को इस विद्रोह का दमन करने के लिए एक बहुत बड़ी सेना भी भेजनी पड़ी थी। अभी इसके बारे में और बात होगी। ठीक है, नेक्स्ट, महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किससे, किसने स्थापित किया था? ए न्यायमूर्ति रानाडे, बी गोपाल कृष्ण गोखले, सी वासुदेव बलवंत फड़के या फिर डी ज्योतिबा फूले। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था जो है वह वासुदेव बलवंत फड़के के द्वारा स्थापित किया गया था। देखिए यहाँ पर बम्बई प्रेसिडेंसी के रामोसी जनजाति के लोगों को संगठित कर वासुदेव बलवंत फड़के ने प्रशिक्षित लड़ाकू बल में परिवर्तित किया और रामोसी कृषक जत्था की स्थापना की। फड़के को गिरफ्तार करके काला पानी की सज़ा दी गई थी और अठारह सौ तिरासी ईस्वी में आमरण अनशन करते हुए इनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट, बम क्या कहते हैं, फड़के जी का यहाँ पर जीवन काल का समय दिया गया है, इसको याद रखना आपको आवश्यक नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, रामोसी विद्रोह सही रूप में किस भौगोलिक इलाके में हुआ था? ए पश्चिमी भारत, बी पूर्वी भारत, सी पूर्व सी पूर्वी घाट, एक सेकंड, ए पश्चिमी भारत, बी पूर्वी घाट, सी पूर्वी भारत, डी पश्चिमी घाट। ज्योग्राफी का प्रश्न है, अभी आपको जब पता है बम्बई में है तो इसका जो प्रमुख क्षेत्र था वह था पश्चिमी घाट, रामोसी विद्रोह का। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा और डिटेल में दिया हुआ है, कहना थोड़ी थोड़ी करके टुकड़ों टुकड़ों में बात हो जाएगी। देखिए, पश्चिमी घाट के रहने वाले रामोसी जनजाति के लोगों ने 1822 ईस्वी में अपने नेता सरदार चित्तर सिंह के नेतृत्व में विद्रोह कर दिया, जिसे रामोसी विद्रोह कहा गया। रामोसियों ने सतारा के आसपास के क्षेत्रों को लूटा और किलों पर भी आक्रमण कर दिया, ठीक है। हालांकि यह विद्रोह दबाया गया, लेकिन आगे चल कर के 1825-26 में जब भयंकर अकाल पड़ा और अन्न का अभाव हो गया तो इस कारण भी रामोसियों ने उमा जी के नेतृत्व में फिर से विद्रोह कर दिया था। आगे चल कर के इन्हीं रामोसी जनजाति के लोगों को वासुदेव बलवंत फड़के के द्वारा संगठित कर उनको प्रशिक्षण प्रदान करते हुए उन्हें लड़ाकू बल में परिवर्तित करके रामोसी कृषक जत्थे की स्थापना की गई और इनके द्वारा विभिन्न प्रकार के या विभिन्न स्थलों पर विद्रोह किए जाने लगे थे। लेकिन अंततोगत्वा यह वासुदेव बलवंत फड़के को अठारह सौ तिरासी में काला पानी की सजा के दौरान जो है वह इनकी मृत्यु हो गई। <laughs> एक सेकंड, क्या मैं बता रहा हूँ, देखिए अंततोगत्वा हुआ क्या कि फड़के को गिरफ्तार करके काला पानी की सजा दी गई, जहां पर सन अठारह सौ तिरासी में इनके द्वारा आमरण अनशन करते हुए मृत्यु को प्राप्त किया गया या शहादत प्राप्त की गई। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान गडकरी विद्रोह का केंद्र था? A Bihar Sharif, B Kolhapur, C Surat या फिर डी सिलहट।
चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी। गडकरी विद्रोह का जो प्रमुख केंद्र था वह था कोल्हापुर। गडकरी लोग थे कौन? तो गडकरी लोग जो हैं वह मराठों के किलों में काम करने वाले वंशानुगत कर्मचारी थे। इनके द्वारा विरोध क्यों किया गया? तो मनमाने ढंग से भू राजस्व की वसूली, मराठा सेना से इनको सेवा मुक्त किए जाने के कारण और साथ ही साथ उनकी ज़मीनों को मामलतदारों की देखरेख के अधीन किए जाने के कारण इन्होंने इन्होंने विद्रोह किया था 1844 ईस्वी में कोल्हापुर में। ठीक है, और इस विद्रोह को दबाने के लिए भी अंग्रेज़ों को काफ़ी संघर्ष करना पड़ा था। दरअसल दरअसल क्या सारी बातें यहाँ हो ही गई हैं। गडकरी लोग थे कौन? इनको ना असल में मराठों के यहाँ पहले देखा होगा आपने इतिहास जब हम लोग पढ़ रहे थे कि जो भी राजा महाराजा होते थे वो भूमि प्रदान कर लेते थे, कर देते थे अपने कर्मचारियों को लगान रहित। लेकिन जब अंग्रेज आए तो यह सारी व्यवस्थाएं परिवर्तित हो गई और विभिन्न प्रकार के लगान जो है वह भूमि से वसूले जाने लगे। इसी का विरोध तो किया गया विभिन्न प्रकार के जन आंदोलनों में, न कि कृषकों के द्वारा बल्कि विभिन्न प्रकार के जमींदारों के द्वारा भी। ठीक है, तो फिलहाल अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति का नाम ए कुकी, बी खोंद, सी उरांव या फिर डी नाई कदा। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, मरिहा या मानव बलि मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों को खोंद विद्रोह या खोंद जनजाति के विद्रोह का सामना करना पड़ा था। देखिए, खोंद जनजाति के जो लोग थे वह तमिलनाडु से लेकर के बंगाल और मध्य भारत का जो पहाड़ी क्षेत्र है वहाँ पर इनके द्वारा निवास किया जाता था, या, या फिर यूँ कह लीजिए कि वहाँ पर यह खोंद जनजातियाँ जो है वह रहती थी। ठीक है, और चूंकि यह पहाड़ी क्षेत्र था तो यह सामान्यतया स्वतंत्र थे। इनके द्वारा जो है 1837 से 1856 के मध्य जो है अंग्रेज़ों का विरोध किया गया, क्योंकि अंग्रेज़ों ने मरिहा या मानव बलि को प्रतिबंधित करने का प्रयास किया था। यह इनके विद्रोह का प्रमुख कारण था। ठीक है, और इस आंदोलन को या इस खोंद विद्रोह को अपना नेतृत्व प्रदान किया था युवा राजा के नाम से प्रसिद्ध चक्र बिसोई ने। और अगर विद्रोह के अन्य कारणों के बारे में बात करें तो चूंकि यह जंगलों में रहते थे तो स्वतंत्र थे, लेकिन आगे चल करके जब अंग्रेज आए तो उनको अधिक से अधिक भूमि की ज़रूरत पड़ी और वह जंगलों में भी फैल गए और वहाँ से भी विभिन्न प्रकार की जमींदारी व्यवस्था को लागू करते हुए लगान को वसूलने का प्रयास किया गया। यानी कि अगर कुछ अन्य कारण भी लिखने हो तो नए करों का आरोपण, जमींदारों तथा साहूकारों का प्रवेश आदि जो है यह इस आंदोलन का कारण बना। लेकिन जो मुख्य कारण था वह मरी मानव बलि या फिर मरिहा प्रथा के प्रतिबंध से संबंधित था। अंग्रेजों ने देखिए एक मरिहा एजेंसी गठित की और इसी के विरुद्ध खोंदों ने अपना विद्रोह कर दिया। लेकिन 1855 में चक्र बिसोई अचानक से ही लुप्त हो गया और आगे चल कर के यह आंदोलन समाप्त हो गया इस कारण से।
ठीक है, इसका समय था 1837 से 1856 के मध्य। नेक्स्ट, कोल विद्रोह 1831-32 का नेतृत्व किसने किया? A Buddho Bhagat, B Surga, C Sigrai या फिर डी जतरा भगत। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, कोल विद्रोह का नेतृत्व किया था बुद्धो भगत ने, जिसका समय था 1831 से 32 तक का। कोल विद्रोह की बात कर रहा हूँ, ठीक है। देखिए 1831 में बुद्धो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह जो है यह छोटा नागपुर के क्षेत्र में हुआ था। फिलहाल यहाँ पर जान लीजिए, छोटा नागपुर के क्षेत्र में कोल विद्रोह का नेतृत्व 1831-32 में बुद्धू या बुद्धो भगत ने किया था। और इसके प्रमुख क्षेत्रों की बात करें तो उनमें शामिल थे सिंहभूमि, पलामू, हजारीबाग और मानभूमि आदि क्षेत्र। और यह विद्रोह क्यों हुआ था तो इसका जो सर्वप्रमुख कारण, इसका जो प्रमुख कारण था वह था इन क्षेत्रों में जमींदारों द्वारा भूमि कर को अत्यधिक बढ़ाया जाना। 1831 में जब बुद्धो भगत की मृत्यु हो गई तो उसके बाद इस विद्रोह का संचालन किया गया गंगा नारायण के द्वारा, ठीक है। और यह विद्रोह जो है वह रुक रुक करके 1848 तक चलता रहा, लेकिन अंततोगत्वा ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वह इस विद्रोह का भी दमन करने में सफल हुई। लेकिन कभी भी आपसे अगर कोल विद्रोह का समय पूछेगा तो आपको 1831 और 32 पर ही टिक करना है, ठीक। तो फिलहाल अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि 1831 में बुद्धो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ? A Kutch, B Singhbhum, C पश्चिमी घाट, डी सतारा, ई उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, बुद्धो भगत के नेतृत्व में जो कोल विद्रोह हुआ था वह हुआ था सिंहभूमि, पलामू, हजारीबाग और मानभूमि क्षेत्रों में, ठीक है। बाकी सबके बारे में अभी हमने ऊपर बात कर ली है। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि बघेरा विद्रोह कहाँ हुआ? A Surat, B Poona, C Calicut या डी बड़ौदा। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, बघेरों का विद्रोह जो है वह बड़ौदा में हुआ था 1818 में। देखिए हुआ क्या था कि बड़ौदा के गायकवाड़ों ने अंग्रेजी सेना की सहायता से बघेरों से अधिक कर एकत्रित करने का प्रयास किया, जिसके परिणामस्वरूप बघेरा सरदारों ने विद्रोह कर दिया। 1818 से 1819 के मध्य अंग्रेजी प्रदेशों पर भी बघेरों द्वारा आक्रमण किया गया, लेकिन अंततोगत्वा यह आंदोलन 1820 ईस्वी के आसपास समाप्त हो गया था। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि ब्रिटिश औपनिवेशिक व्यवस्था के विरुद्ध अठारह सौ सत्तावन से पूर्व में भारत के विभिन्न भागों में हुए निम्न विद्रोहों को सही घटनाक्रम के अनुसार रखें। घटनाक्रम की जगह कालक्रम होना चाहिए था। पहला बंगाल का सिपाही विद्रोह, दूसरा कच्छ का विद्रोह, तीसरा वेल्लोर का सिपाही विद्रोह, चौथा संथाल विद्रोह, पांचवा कोल विद्रोह। चलिए इसका जो सही आंसर वो कूट तो देख लीजिए, ए एक तीन चार पाँच छः, बी दो तीन एक चार पाँच एक पाँच छः, सी चार एक तीन दो पाँच या डी तीन एक दो चार पाँच। छः मैं बार बार बोल रहा था। चलिए फिलहाल इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए। सबसे पहले हुआ था बंगाल का सिपाही विद्रोह, कब? सत्रह सौ चौंसठ में। किस टाइम? जब हेक्टर मुनरो की एक बटालियन जो है वह बक्सर की रणभूमि में मीर कासिम से जाकर के मिल गई थी। उसके बाद हुआ था वेल्लोर का विद्रोह, कब? 1806 में। कब? तो जब वेल्लोर के सैनिकों ने अपनी सामाजिक तथा धार्मिक रीति रिवाजों में हस्तक्षेप करने के कारण मैसूर के राजा का झंडा फहरा दिया था। ठीक है, फिर उसके बाद क्या हुआ था? कच्छ का विद्रोह हुआ था, फिर उसके बाद कोल विद्रोह हुआ और फिर जो है वह संथाल विद्रोह हुआ था। समयकाल इनका यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए अठारह सौ सत्तावन के पूर्व हुए विद्रोहों का क्रम इस प्रकार से था। बंगाल का सिपाही विद्रोह सत्रह सौ चौंसठ में, जिसमें हेक्टर मुनरो की एक बटालियन बक्सर की रणभूमि से मीर कासिम से जाकर मिल गई थी। दूसरे हुआ था वेल्लोर का सिपाही विद्रोह 1806 में। तीसरा हुआ था कच्छ का विद्रोह 1819 से 1831 के मध्य। फिर हुआ था कोल विद्रोह 1831 से 32 के मध्य और उसके बाद हुआ था संथाल विद्रोह 1855 से 56 के मध्य। नेक्स्ट, वेल्लोर का विद्रोह किस गवर्नर जनरल के समय हुआ था? A Wellesley, B Lord Minto, C Lord Cornwallis या फिर डी सर जॉर्ज बार्लो अथवा ई इनमें से कोई नहीं। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, वेल्लोर का विद्रोह जो है वह सर जॉर्ज बार्लो के समय हुआ था। ठीक है, देखिए 1806 में सैनिकों ने अपने साम-, वेल्लोर के सैनिकों ने अपने सामाजिक और धार्मिक रीति रिवाजों में हस्तक्षेप के कारण वेल्लोर में विद्रोह कर दिया और राजा का झंडा फहरा दिया। वेल्लोर का विद्रोह गवर्नर जनरल जॉर्ज बार्लो के समय हुआ था और गवर्नर जनरल जॉर्ज बार्लो का जो कार्यकाल था वह था 1805 से 7 ईस्वी का, और जिसमें 1806 में ही वेल्लोर के सैनिकों ने विद्रोह कर दिया था। तो फिलहाल इस लेक्चर में यही रखते हैं, अभी थोड़ा सा जाना है एक जगह मुझे।
तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसके बाकी बचे प्रश्नों को कंप्लीट कर लेंगे और यह आज ही कंप्लीट होगा, यह ध्यान रखिएगा, भले लेक्चर चार हो जाए। इसके बाद दोपहर में थोड़ा लेट से आप लोगों को जो है वह मिल जाएगा आज के टेस्ट नंबर नाइन का डिस्कशन, अंतिम भाग जो टेस्ट नंबर नाइन का होगा। और शाम में आपको पहले इन्वायरमेंट का डिस्कशन मिल जाएगा, जिसकी शुरुआत आज से हम लोग करेंगे, और उसके बाद देर रात में आपको इस चैप्टर के बचे हुए प्रश्नों का डिस्कशन दे दिया जाएगा। तो चलिए, thank you, thank you very much for discussion. Channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।